बढ़ती ठंड के चलते लगतार हार अटाइक के केसे सामने आ रहे हैं और ऐसे में देखा जा रहा है कि हार अटाइक या चेस्ट पेन होने के बाद जो पेशिंस हैं वो हस्पताल नहीं पहुँच पाते और रस्ते में ही कई बार अपना दम तोड़ देते हैं ऐसे में कानपुर के LPS कार्डियोजी जो की उत्तरप्रदेश का सबसे बड़ा हार्ट हॉस्पिटल है उन्होंने एक किट तयार करी है जो लोग अपने पास रख सकते हैं और अगर उन्हें चेस्ट पेन या हार्ट अटाइक होता है तो उस किट से दवाईयां तुरंत मौके पर लेके अपनी जाच बचा सकते हैं इस बर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर नीरच कुमार जिन्होंने किट तयार की है कितने की ये पूरी किट है क्या-क्या इसमें दवाईय है इस पे बात करेंगे सर ये जो किट मैं देख रहा हूँ आपके सामने पड़ी हुई है मैं आपको दिखा भी दूं कामरा पे ये राम किट नाम से जो है वो ये पूरी तयार की गई है इसमें Eco Sprint और Roast Triton जैसी कई दवाईयां हैं जो रखी गई हैं सिर्फ कितना प्राइस है इसका कितने रुपे में तयार हो जाती है और क्या उद्देशता है इसको तयार करना है ये इस एक किट की कीमत 5-6-7 रुपे इस से याद है इस एक डोज की कीमत नहीं है इसमें दवाईयां बहुत सस्ती हैं 35 पैसे की Eco Sprint की दो गोलियां है 80 पैसे का Sorbit Rate है और 3,5-4 रुपे का Roast Triton का एक टैबलेट है ये एक खुराक होती है इसको Loading Doors के नाम से जाना जाता है Medical Language में कोई भी पेशेंट जब चैस्पिन लेके किसी भी Emergency में जाता है तो सबसे पहले उसको यही तीन दवाई दी जाती है उसके बाद उसकी जहांचे ये आगे इलाज को बढ़ा जाता है इसी को बना कि हम लोगों ने ये किट तयार की है इन जो यहाँ पे इस किट में दवाईयां मौझूद है क्या यही दवाईयां आप लोग पेशन्ट जब यहाँ पे हॉस्पिटल आते हैं हार्ट अटेक के वहाँ पे भी देते हैं यह वही सेम दवाईया है और यह कुछ नया नहीं है यह जब से काइडिलोलजी का ट्रेटमेंट स्टार्ट हुआ है यह तब सही दवाईय परचलन में बस यह कि आजकल जिस तरह की समस्या बढ़ती जा रही है आचानेक से रोज कुछ नों को सुनने में आता है कि वहाँ पे कुछ कर रहे तो एक्सपायर हो गया कोई डांस कर रहा तो एक्सपायर हो गया तो इसको देखर एक बड़ा ही विचार किया जाए कि इसमें के बारे में क्या किया जाए तो यह हुआ कि क्यों ना इस लोडिंग डोर्ज को एक जन्मानस को उपलब्द करा दे जाए इजी ले लेवल पर उसको यह जानकारी हो जाए कि हमको अपने घर से हॉस्पिटल तक जाने से पहले अगर हम इस लोडिंग डोर्ज को अपने घर में ही खाय लेंगे तो जो काम हॉस्पिटल में 15, 20, 25, 30 चा 40 मिनिट बाद होना है वो दवाई आप घर से लेकर चल रहे हैं तो हो सकता है आपके आउस्पिटल आते आते हैं आपके समय स्वाप्त हो जाए यह बहुत ही महत्वपूर्ण है मैं अपने जो लोग हैं जो आम लोग हैं जिनको नहीं पता होती चीज़ें उनके लिए आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि समझाने पाएं कि दो दवाईया हैं कौन सी हैं और कैसे उनको खानी हैं और अगर उनके साथ कोई किसी तरीके के नहीं होती है हार्ट अटेक आते हैं जी देखे इसमें तीन दवाई होती हैं हम सभी लोग जानते हैं कि जब हार्ट अटेक होता है तो हार्ट की जो नसे होती हो ब्लॉक कर जाती है उसके अंदर खून के थक्के बनने लगते हैं उसके वज़े से हम लोग को हार्ट अटेक ह है इसको सामाने अभाहस में घरम बात करेंगे तो कॉलेस्त्रॉocado कम करने की दवाई होती है यह उस थक्या के परसार को रोकती है और को कैसे लेना है यह दो गोली हमको दो गोली इकोस्पिन और एक टैबलेट रोजवा स्टेटिन की पानी के साथ खा लेनी है तीसरी जो दवाई है वो सॉर्बिट्रेटी आइस रोडिल होती है इसको खाना नहीं होता है इसको जीब के नीचे रखके हमको चूसना है उससे फायदा ही होता है कि अगर हम खाते हैं तो दवाई पहले हमारे पेट में जाती है और फिर बलड में जाती है चूसने से ये दवाई सीधा आपके बलड में ही जाएगी तो ये एक इंजेक्शन की तरह काम करता है वो उटोमेटीकलि उसके खोलने के व visualize से कम हो जाएगा और खून का बहुत दोबारा सुरू हो जाएगा मैं देख रहाता है इसमें आपने जो किट का नाम है वो राम किट रखा है राम किट के पीछे रखने के नाम की पीछे क्या उद्देश है देखे इसके पीछे कहीं सारी चीजे हैं पहले चीज तो परभूराम सब का एक जो हम लोगी आस्था है कि जब कुछ भी गलत होता है तो इश्वर बचाएंगे तो एक तो वो दूसरा इसके पीछे जो सबसर बड़ा जो मोटीव है वो मोटीव है कि जो गाव देहाद का इनस इसको रामकिट नाम देने से यह है कि इजली रहेगा मिश्टोर वाले को मालू होगे रामकिट की तीन दवाई हम उनको देनी है तो वो भी आराम से उसको दवाई दे देगा तो इसके लिए क्या है इसके व्यापक्ता बढ़ जाएगी इसकी यह सब के लिए अवलेबल हो करेंगी तो इसलिए इनका नाम रखा गया है तो राम इंद कहीं न राम बार साबित होगी उन लोगों के लिए जिने चेस्ट पेन या हर्ट डेक काते हैं इस किट को संभाल के रखें, अपने पास रखें, नोट डाउन कर लें नाम, और ऐसा अगर कुछ होता है, तो तुरंट इसका सेवन करें और अपनी जान बचाएं. वीडियो जनलिस्ट अमित के साथ, सिमर चावला, कानपूर, आज तक.